गुद मॉर्निंग ओल अल अफ यू वू यू अना, जोती मैम की बेबीज अच्छे है। वेरी गूड मैम भी बहुत अच्छी है आपको पता है आज मैम क्या कराने वाली है आज मैम आपको बताएंगी के हम फ्रिज मैगनेट कैसे बना सकते हैं आपको फ्रिज मैगनेट अच्छे लगते हैं ना हम सब के फ्रिज पर कितने सारे मैगनेट लगे होते हैं बढ़ हमें म को बर्गर की शेप में फ्रिज मेंगनेट बनवाएंगी अगर आपको मन करता है किसी और शेप में बनाने का तो आप कुछ और भी बना सकते हो आप डोनट्स बना सकते हो आप कपकेक बना सकते हो बर्गर बना सकते हो कुछ भी जो आपका मन करें बट मैं को बर्गर बनाने का तो वो मैम ने आपको बना के दिखाया है तिक है जब आप अपना फ्रिज मेंगनेट बना लोगे तो वो कुछ ऐसा लगेगा यमी लग रहा है ना बट खाने के लिए नहीं है यह तो फ्रिज मेंगनेट है जब यह बन जाएगा ऐसे प्लेन पेपर आपको पेस्ट करना है फैविकॉल से उसके उपर आपको डबल साइडी टेप लगाने है क्योंकि हम सब के पास मेंगनेट तो होती नहीं है घर पे तो आ अपने फ्रिज के उपर ऐसे आपको स्टिक कर देना है बट मममा से पूछ के करना ठीक है और अगर आपको फ्रिज मेंगनेट बनाने के लिए मैंगनेट मिल जाता है तो फिर आप मेंगनेट लगा सकते हो डबल साइडी टेप की जरुवत नहीं है अब मैंने इतना बड़ा बर्गर क्यों बना के दिखाया आपको ताकि आप अच्छे से बना सको बट आपको चूट असा फ्रिज मेंगनेट बनाना है क्योंकि जादा वेट होगा तो वो फ्रिज पर बहुत देड तक स्टे नहीं कर पाएगा ठीक है या फिर आप लाइट वेट क्ले यूज कर सकते ह बट मैं तो कहूंगे आप जो घर में कले बची हुई है ना जो आप बहुत बार यूज कर चुकियों उसी कले को यूज करके बना आपको बहुत मजाएगा अब यह एक्टिविटी हम करें चालो मैम ने अच्छा बनाया ना इफ रिज मैगनेट आपको भी ऐसे ही बनाना है आप सब बर्गर खाते हो ना तो बर्गर में सबसे उपर जो बन होता है हम पहले वो बनाएंगे उसे बनाने के लिए हम लाइट कलर की कले लेंगे और उसे टू पीसेज में ऐसे तोड़ लेंगे और फिर एकदम सॉफ्ट कर लेंगे से राउंड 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 करके जैसे ममा रोटी बनाती है वैसे ही आपको एसे दोनों हैंड के बीच में रखके एकदम सॉफ्ट कर लेना है क्ले को और ऐसे प्रेस करना है ठीक है यह हमारा जो बन है हमने 2-2 बनाए है पहला मैम ने बना करके साइड में रख दिया है और अब मैम दूसरी क्ले ले रही है उसको यह मैम सॉफ्ट सॉफ्ट कर लेंगी ठीक है और फिर से राउंड राउंड करके मैम दुबारा से उसको दोनों हैंड्स के बीच में रखके प्रेस करेंगी ब्राउन कलर की क्ले ली है क्योंकि अब मैम टिक्की बनाने वाली है जो लोग वेज़ खाते हैं वो आलू टिक्की बर्गर खाते हैं और जो नौन वेज़ खाते हैं वो चिकन वाली टिक्की खाते हैं तो मैम ने ब्राउन कलर की ऐसे एक टिक्की बना दी है और उसको कोंओ करने जो कंड Ecki करूं अब ऑफ और उसको पास कांग ठाट यह करों जो आपकें पास गड़ते के आपके आप कर देखों कर दिया ऑफिंकर से उसके जो कर दियान से देखो जोती मैम कैसे कर रही है उसके बाद हम इसे रखके औरेंज कलर की क्ले लेंगे और उसे भी हम रोलर से पहले रोल कर लेंगे स्लोली स्लोली और रोल करने के बाद देख रहो ना मैम की क्ले फट रही है क्योंकि मैम की जो क्ले है वो बहुत पुरानी है बट मैम ने सोचा कि हम मैम उसी कले को यूज करेंगी और फिर मैम ने रोल करने के बाद नाइफ से उसको कट कर दिया तो मैम के पास proper shape आ गई फिर से मैम ने एक और square shape कट कर ली ऐसे अब जितने चाहों उतने color के squares कट कर सकते हो मैम ने green color लिया फिर मैम स्क्व стороны डिख चेपे एप के साहुं ह depends हुप है और अगर आपकी कृष तो जैसे मां कि क्ले फटरीय आपकी स्मूथ लुड है कि फटरेगी आपकी कले थीपल भी अब क्या करता है एक்स्ट्रा पाट को हम साइड में रखे जो अपन बंढ था उसको लेना है और और शबंद के बीच में हमें कि ब्राउन कलर की और अपने टिक्की के ओपर हमें औरेंज वाली लैर रखनी उसके बाद हमें ग्रीन और रड डरकना है अगर आप चीज बर्गर बनाना चाहते हो तो आप इसमें वाइट लोयर भी भी रख सकते हो ठीक है, इस यूर चॉइस कि आप अपने बर्गर को कितना यम्मी बनाना चाहते हो और आपके पस किस कलर की कले अवेलिबल है घर पर ठीक है, अब दूसरा उपर से बर्न रखने के बाद उसको प्रेस करते रहो और सॉफ्टली धीर धीर यह हमारा फ्रेंट साइड रेडी है और जो बैक साइड है हम उससे एक्स्ट्रा क्ले को निकाल देंगे और पीछे से बिल्कुल ऐसे सॉफ्ट कर देंगे क्योंकि हम बर्गर की शेप में फ्रिज मैंगनेट बना रहे है न हैमने आपको बताया था आज हम फ्रिज मैंगनेट बनाने वाले हैं अब आप एक फाइंट कलर का पेपर कट करोगे थोड़ा मोटा पेपर लेना उस पे वेड़कर लगाना और अपने बर्गर को उसके अगर आपके पास yellow clay बच जाती है तो आप yellow लगा लीजिए red बच जाती है तो red लगा लीजिए मैंके पास brown color की clay बची थी तो मैंने उसे चुटे-चुटे balls पना के उसके उपर लगा दिया अपने burger को और beautiful बढाने के लिए अब हम इस पेपर को प्रेस करके रखेंगे ताकि यह जल्दी से ड्राइ हो जाए और जब बहुत अच्छे से ड्राइ हो जाएगा फिर हम डबल साइडी टेप लगाएंगे और अगर डबल साइडी टेप नहीं लगानी है तो आप मेगनेट का भी यूज कर सकते हैं और इस टेप को पील आफ करके आप फ्रिज पर लगा सकते हैं अब हमारा बर्गर बिल्कुल रेडी है हमारा फ्रिज मेगनेट बिल्कुल रेडी है प्यूटिफुल है ना आप पिक्चर क्लिक करना और जोती मैम को शेयर करना ओके बाबाई